मैं Darshil सैनी, कक्षा आठवीं वर्ग ब का छात्र, आज विशेष हिंदी एक्टिविटी में विशेषण बताने जा रहा हूँ। विशेषण, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं, वह विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण, राम बहुत मोटा है। इसमें मोटा शब्द विशेषण है क्योंकि यह राम की विशेषता बताता है। विशेष्य, विशेषण शब्द जिन शब्दों की विशेषता बताते हैं, वह विशेष्य कहलाते हैं। उदाहरण, हर्षित बहुत चालाक है। इसमें चालाक विशेषण है और यह हर्षित की विशेषता बताता है, इसलिए हर्षित विशेष्य है। विशेषण के भेद, विशेषण के चार भेद होते हैं: संख्यावाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। गुणवाचक विशेषण, जो विशेषण शब्द विशेष्य के गुण, रूप, रंग, काल, दशा, स्वभाव का बोध कराते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे तुमने सुंदर गुलदस्ता बनाया, इसमें सुंदर शब्द रूप का बोध कराते हैं। संख्यावाचक विशेषण, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे मेरे पास तीन किताब है, इसमें तीन किताब की संख्या बताता है। परिमाणवाचक विशेषण, जिन विशेषण शब्दों से विशेष्य के माप तोल का पता चलता है, उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे मुझे दो किलो टमाटर देना, इसमें दो किलो परिमाणवाचक विशेषण है क्योंकि यह टमाटर के तोल का प, तोल बताता है। सार्वनामिक विशेषण, जो सर्वनाम अपने सार्वनामिक रूप में ही संज्ञा के आगे लगकर विशेषण के रूप में प्रयुक्त होते हैं, वह सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। जैसे यह किताब मेरी है, इसमें यह शब्द सर्वनाम है और यह संज्ञा के आगे लगकर विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो रहा है। विशेषण की अवस्था है, विशेषण की तीन अवस्थाएँ होती है: मूलावस्था, उत्तरावस्था, उत्तमावस्था। मूलावस्था, इस अवस्था में किसी भी प्रकार की तुलना नहीं होती, केवल विशेषता का सामान्य कथन होता है। उत्तरावस्था, इस अवस्था में दो व्यक्तियों, वस्तुओं, पदार्थों की तुलना करके कम या अधिक बताया जाता है। उत्तमावस्था, इस अवस्था में दो से अधिक प्राणियों, वस्तुओं, पदार्थों के बीच तुलना करते हुए किसी एक को सबसे बढ़कर या सबसे कमतर बताया जाता है। Thank you.